Hello students, welcome to my channel. आज हम फिर से क्लास एट्थ का चैप्टर Friction पढ़ेंगे और इसमें हम यहाँ से पढ़ेंगे 9.5 Wheels Reduce Friction. देखिए, इससे पहले हमने क्या पढ़ा था कि कि Friction को कई तरीक़ों से कम किया जा सकता है और बढ़ाया जा सकता है। Friction को कई तरीक़ों से कम किया जा सकता है, जैसे ऑयल लगाकर, ग्रीस लगाकर, लुब्रिकेंट्स लगाकर, ग्रेफाइट लगाकर, इन तरीक़ों से हम Friction को रिड्यूस कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा ये एक और तरीका है जिससे Friction को कम किया जा सकता है। तो ये तरीका कौन सा है, ये हम समझते हैं एक एग्जाम्पल से। मान लीजिए ये एक बैग है, तो ये बैग यहाँ पर पड़ा है, किसी भी सरफेस पर ये बैग ऐसे रखा है। अब इस बैग और इस सरफेस के बीच में स्टैटिक Friction लगता है और हम जानते हैं कि स्टैटिक Friction सब Friction से सबसे ज़्यादा होता है, जिसके कारण ये बैग मूवमेंट नहीं करता है, अपनी जगह पर पड़ा रहता है। अब इस बैग को अगर खींचते हैं, इस बैग को अगर हम खींचते हैं तो ये आगे मूव करता है, आगे की तरफ मोशन करता है। तब इस बैग और इस सरफेस के बीच में जो Friction लगेगा वो होगा स्लाइडिंग Friction, क्योंकि ये बैग इस सरफेस पर स्लाइड करता है, घिसटता है। तो हम देखेंगे कि जो स्लाइडिंग Friction जो होता है उसके कारण ये बैग फट भी सकता है, घिस भी सकता है और हमें काफ़ी फोर्स लगाना पड़ेगा इसको स्लाइड करने में। तो ऐसा कौन सा तरीका है कि हमें ज़्यादा फोर्स ना लगाना पड़े और ये फटे और घिसे भी नहीं, यानी जो Friction फोर्स है उसको कैसे कम किया जा सकता है। तो एक तरीका और है, ये देखिए, इस बैग में अगर यहाँ पर पहिए लगा दी जाए, यहाँ पर अगर पहिए लगा दिए जाएं तो ये बैग इजीली मोशन कर सकता है, मतलब मूव कर सकता है या इसको इजीली खींचा जा सकता है। तो ये जो पहिए होते हैं ये ऐसे ऐसे घूमते हैं, इनके अंदर बेयरिंग होते हैं जो कि स्लाइडिंग Friction को रोलिंग Friction में चेंज करने में हेल्प करते हैं। जैसे ये पहिए चलते हैं तो ये जो अंदर ये गोलियां होती हैं ये भी ऐसे घूमती हैं, इनमें भी रोलिंग Friction होता है। तो इस तरह से जो स्लाइडिंग Friction वो रोलिंग Friction में चेंज हो जाता है और रोलिंग Friction बहुत ही कम होता है। आप ये वाली एक्टिविटी अगर करके देखते हैं, जैसे कि एक बुक लेंगे और उसको ऐसे सरका कर देखेंगे तो थोड़ा हमें फोर्स लगाना पड़ेगा, और अगर सरकाते सरकाते और उसके ऊपर फोर्स लगाएंगे तो थोड़ा कम फोर्स लगाना पड़ेगा। लेकिन बुक के नीचे अगर यहाँ पर ऐसे पेंसिल्स लगा देंगे और फिर इसको बुक को इस तरफ सरका के देखेंगे तो इजीली ये सरक जाती है, क्योंकि शुरू में हमने बुक को सरकाया, उसमें बुक और सरफेस के बीच में था स्टैटिक फ्रिक्शन। फिर उसके बाद जब इसको सरका रहे थे और साथ साथ फिर इसको जब सरका रहे थे तो उस दौरान इस बुक और सरफेस के बीच में था स्लाइडिंग फ्रिक्शन। और जब इस बुक के नीचे ये पेंसिल्स रख दी तो ये पेंसिल्स ऐसे गोल गोल घूमती हैं जब इसको धक्का दिया जाता है, तो जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन था वो रोलिंग फ्रिक्शन में चेंज हो गया। इसलिए हमें ज़्यादा फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स बहुत ही कम रह जाता है। When one body rolls over the surface of another body, जब एक बॉडी दूसरी बॉडी की सरफेस पर रोल करती है, घूमती है, ऐसे ऐसे घूमती है, तो जो फ्रिक्शन फोर्स है वो बहुत ही कम हो जाता है। रोलिंग रिड्यूसेस फ्रिक्शन, और रोलिंग से फ्रिक्शन कम हो जाता है। It is always easier to roll than to slide a body over another, और इसीलिए किसी भी बॉडी को दूसरी बॉडी पर रोल करना इजी होता है स्लाइड करने से। That is that is the reason it is convenient to pull luggage fitted with rollers, और इसीलिए इस तरह के बैग्स को खींचना इजी होता है जिनमें पहिए लगे होते हैं। आपने भी कभी ये बैग यूज़ किया होगा या आप भी देखते हैं कि जिन बैग्स में पहिए नहीं होते उनको खींचना भारी होता है और जिन बैगों में पहिए होते हैं उनको खींचना आसान होता है। कई बार हमने देखा है कि पेटियां होती हैं, सामान से भरी हुई बोरियां होती हैं, उनको लाना ले जाना मुश्किल होता है, तो इसलिए जो रेहड़ियाँ होती हैं उनमें डाल दिया जाता है उस सामान को, और रेहड़ियों में पहिए लगे होते हैं तो उससे सामान लाने ले जाने में आसानी होती है, क्योंकि इसमें ये पहिए लगे होते हैं तो जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है वो रोलिंग फ्रिक्शन में चेंज हो जाता है, इसलिए फ्रिक्शन कम हो जाता है। Can you now understand why the wheel is said to be one of the greatest invention of mankind. तो अब आप समझ गए होंगे कि जो पहिए होते हैं वो सबसे बड़ा आविष्कार क्यों माना गया है। कहते हैं कि जब पहिया बना था तो उससे अलग सा चेंज आ गया था, क्योंकि पहियों से लाइफ बड़ी फास्ट हो गई थी, एक जगह से दूसरी जगह जाने में आने में बड़ी आसानी हो गई थी। तो अब भी हम देखते हैं कि बहुत सारी जगह पर पहियों का यूज होता है और उससे हमारा काम बड़ा आसान हो जाता है, इसलिए इसको ग्रेटेस्ट इन्वेंशन माना जाता है पहिए के इन्वेंशन को। Since the rolling friction is smaller than the sliding friction, तो यहाँ से हम समझ गए हैं कि रोलिंग फ्रिक्शन जो होता है वो स्लाइडिंग फ्रिक्शन से कम होता है। Sliding is replaced in most machines by rolling by the use of ball bearings. तो जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन है उसको कम करने के लिए बॉल बेरिंग्स का यूज करते हैं कई जगह पर।
Common examples are use of ball bearing between hubs and axles of ceiling fans and bicycle. जो साइकिल्स होती हैं, जो या फिर गाड़ियाँ होती हैं या पंखे होते हैं, मोटर होती हैं, उनके अंदर आपने बॉल बेयरिंग का यूज ज़रूर देखा होगा। इस तरह का देखिए ये है, ये है देखिए ये, ये ऐसे होते हैं और इसके अंदर पतली पतली गोलियां लगी होती हैं ऐसी, और जब ये घूमता है तो ये गोलियां भी ऐसे एक दूसरे के ऊपर रोल करती हैं, मतलब घूमती हैं और स्लाइडिंग फ्रिक्शन को रोलिंग फ्रिक्शन में चेंज कर देती हैं। तो इस तरह से ये एक नया तरीका हमने पढ़ा है जिससे फ्रिक्शन फोर्स को कम किया जा सकता है। स्लाइडिंग फ्रिक्शन को रोलिंग फ्रिक्शन में चेंज करके फ्रिक्शन फोर्स को कम किया जा सकता है। तो यहाँ तक ये टॉपिक ख़त्म होता है। अब हम अगले वीडियो में ये वाला टॉपिक पढ़ेंगे। अगर आपको समझ आ गया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें। अगर कुछ समझ नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। Thanks for watching.